एक अनोखा स्कूल। उस समय मैं स्कूल में पढ़ती थी। मुझे पढ़ाई से काफ़ी लगाव था। वैसे तो मैं पढ़ने में उतनी तेज नहीं थी, लेकिन मुझे और भी पढ़ना था और पढ़ाई में तेज होना था। जब मैं नई कक्षा में गई तो मेरी कक्षा में एक लड़का आ गया। वो दिखने में मेरे लिए किसी हीरो से कम नहीं था। उसको देखते ही मेरा मन तेजी से कांपने लगता था। अब मुझे ज़्यादा पढ़ाई करनी थी, क्योंकि वो लड़का पढ़ने में काफ़ी तेज था। इसके लिए मैं काफ़ी मेहनत के साथ पढ़ना चाहती थी। लेकिन मुझे ना जाने क्या हो गया था। मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। सारा दिन और सारी रात मैं उसके बारे में सोचा करती थी। उसके बारे में सोचकर मुझे अच्छा भी लगता था, लेकिन जब मैं पढ़ाई के बारे में सोचती थी तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था। मैंने एक बार सोचा कि इसके बारे में मैं अपने दोस्तों से कहूँ, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं होती थी। इसी सब के चक्कर में रह गई और मेरी कक्षा की पहली परीक्षा सामने आ गई। मेरी तैयारी कुछ भी नहीं हुई थी। जब मैं परीक्षा के लिए अपनी कक्षा में गई तो मुझे खुद पर काफ़ी गुस्सा आ रहा था। तभी मैं क्या देखती हूँ कि वो लड़का मेरी ओर आ रहा था। उसके चेहरे पर मुस्कान थी। वो काफ़ी खुश लग रहा था। ये देखकर मैं भी मुस्करा दी। उसके चेहरे पर मुस्कान थी। वो काफ़ी खुश लग रहा था। तब तक वह मेरे पास आकर बोला, कैसी हो? तुम तो अपने कक्षा की टोप हो। हर टीचर तुम्हारी तारीफ करते हैं। मैं बहुत दिनों से तुमसे मिलना चाहता था लेकिन नहीं मिल पा रहा था। परीक्षा की तैयारी करनी थी। तुम तो परीक्षा के लिए तैयार ही होंगी। मैंने धीरे से कहा, हाँ हाँ, मैं परीक्षा के लिए तैयार हूँ। इस पर उस लड़के ने कहा, बहुत अच्छा। इसके बाद वो आगे अपने दोस्तों के पास चला गया। मैं बस देखती रह गई। अब परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र मिला। मुझे उस प्रश्न पत्र में कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। बस मैं उस लड़के के बारे में सोच रही थी। इसी तरह से परीक्षा का आधा समय बीत गया। तभी मुझे एक आवाज़ सुनने को मिली। वह आवाज़ मेरे पीछे से आ रही थी। जब मैंने पीछे देखा तो वही लड़का खड़ा था। अब मैं जमीन पर नहीं बल्कि आसमान की सैर कर रही थी। उसने बड़ी ही धीरे से मेरा नाम लेकर कहा, पेपर नहीं देना है क्या? अभी तक तुमने कुछ भी नहीं लिखा है। इस पर मैं कुछ बोलने ही वाली थी तो फिर से वह लड़का बोला, अगर पेपर में कोई सवाल समझ नहीं आ रहा है तो मुझ गवार की मदद ले सकती हो। इसके बाद मैंने अपने प्रश्न पत्र को हल करना शुरू कर दिया। मुझे कुछ सवाल समझ नहीं आ रहे थे तो मैंने उस लड़के से पूछ ही लिया। उसने बड़ी ही समझदारी के साथ उन सवालों का हल बताया, जिससे किसी दूसरे को शक भी ना हो। इसके बाद मेरे कान में एक और आवाज़ आई। वो आवाज़ घंटी की थी। ये घंटी परीक्षा के समय का खत्म होने पर बज रही थी। हम दोनों ने अपने हल किए हुए पेपर को जमा किया और कक्षा से बाहर आ गए। हम दोनों काफ़ी बात करने लगे।
इसके साथ ही हमें लंच भी करना था। हम दोनों ने पहली बार अपने लंच को बांट कर खाया। अब मैं सोच रही थी कि मैं सपना देख रही हूँ या ये सब हकीकत है। इसलिए मैंने उस लड़के से कहा, तुम थोड़ा मुझे चिकोटी काटो। इस पर उस लड़के ने कहा, क्यों? मैंने कहा, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मैं एक सपना देख रही हूँ या ये सब हकीकत है। इस पर उस लड़के ने बड़ी तेजी से चिकोटी काटी और कहा, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? इस पर मैंने भी हाँ कह दिया। अब हम दोनों दोस्त बन चुके थे। रोज हम काफ़ी बातें करते और काफ़ी समय एक साथ बिताते। हमारी परीक्षा भी खत्म हो गई और इस बार सबसे ज़्यादा परीक्षा में अंक मेरे ही थे। इस सब का कारण वो लड़का ही था। तो दोस्तों, इस तरह से मेरे स्कूल की प्रेम कहानी शुरू हुई थी। मैं जब तक स्कूल में पई उसके साथ ही रही और कभी कोई टीचर भी हमें बुरा नहीं कहते थे। यह नहीं कहते कि तुम दोनों साथ ना रहा करो। यह इसलिए क्योंकि हम पढ़ने में अच्छे थे और हम दोनों एक लिमिट में रहते थे।